Hello friends, welcome to daily analysis of USDINR. दोस्तों आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे WhatsApp Channel का लिंक दिया हुआ है, आप लोग लिंक क्लिक करके व्हाट्सएप ज्वाइन कीजिएगा। मार्केट आवर्स पे USDINR के रिगार्डिंग अपडेट्स व्हाट्सएप पे मिलता रहेगा। दोस्तों अभी हम लोग फंडामेंटल एनालिसिस कर लेते हैं। दोस्तों इसराइल और हमास का जो वार है ये एस्केलेट हो रहा है। इराक पे जो यूएस मिलिट्री बेस है उसमें अटैक हो रहा है। और दोस्तों इंडिया में आने वाले कार्गो शिप को yemen के होतीस ग्रुप ने कैप्चर कर लिया है। तो उसी हिसाब से दोस्तों मिडिल ईस्ट का जो कॉन्फ्लिक्ट है ये और भी ज़्यादा एस्केलेट हो सकता है। 26 नवंबर को ओपेक कंट्रीज़ का मीटिंग है जिसमें क्रूड ऑयल के प्रोडक्शन कट के रिगार्डिंग डिसीजन आ सकता है। तो आने वाले समय में अगर ओपेक कंट्रीज प्रोडक्शन कट करते हैं तब जो है क्रूड ऑयल एक्सपेंसिव होने वाला है। इसराइल और हमास का जो वार है और ओपेक कंट्रीज का जो प्रोडक्शन कट को लेकर डिसीजन आने वाला है, ये दोनों अपडेट जो है डॉलर इंडेक्स को पॉजिटिवली इन्फ्लुएंस करने वाला है। और दोस्तों इस वीक को मल्टीपल इवेंट्स है, USDINR में वॉलेटिलिटी दिख सकता है। तो उसी हिसाब से दोस्तों स्टॉप लॉस के साथ और प्रॉपर मनी मैनेजमेंट के साथ ट्रेड प्लान करना सेफ रहने वाला है। दोस्तों अभी हम लोग आज के ट्रेडिंग सेशन में क्या-क्या हुआ एक बार देख लेते हैं। दोस्तों आज का ट्रेडिंग सेशन इंडियन टाइम के अनुसार USDINR ओपन हुआ 83.25 के पास। और दोस्तों उसके बाद मार्केट में स्लो एंड स्टेडी अपमूव दिखा, अपसाइड 83.37 तक गया साइड। और दोस्तों क्लोजिंग हुआ 83.37 के पास। और दोस्तों कल के डेली एनालिसिस के वीडियो में हम लोगों ने क्लियरली बोला था जब तक स्पॉट मार्केट 83.05 के ऊपर है हम लोगों को बाय साइड में रहना है। और हम लोग का फर्स्ट टारगेट था 83.10, सेकेंड टारगेट 83.15, नेक्स्ट टारगेट 83.18, 83.18 के ऊपर नेक्स्ट टारगेट 83.21, 21 के ऊपर 83.25, 83.25 के ऊपर 83.28, 83.28 के ऊपर 83.31, 83.31 के बाद 83.34। तो उसी हिसाब से दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन के लिए हम लोगों ने संडे के डेली एनालिसिस के वीडियो में प्लानिंग किया था और उसी हिसाब से आज के ट्रेडिंग सेशन में हम लोगों ने 83.25 के लेवल से 83.34 के लेवल तक टारगेट किया। दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में हम लोग को 9 पैसा प्रॉफिट हुआ और 9 पैसा हो जाता है USDINR के लिए 4.5% प्रॉफिट ऑन कैपिटल डिप्लॉयड। और दोस्तों जब स्पॉट मार्केट 83.25 के पास था तब जो है हम लोगों ने 83.25 का कॉल भी बाय किया था। और दोस्तों उसी हिसाब से ऑप्शन बाइंग से भी आज के ट्रेडिंग सेशन में प्रॉफिट मिला। आज का ट्रेडिंग सेशन बहुत ही अच्छा रहा। अभी हम लोग कल के लिए ट्रेड प्लान कर लेते हैं। दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए 83.25 का लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है।
83.25 के पास प्राइस ने मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया है। दोस्तों 83.25 के नीचे 83.21 बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो उसी हिसाब से दोस्तों 83.21 से 83.25 का जो रेंज है यह बहुत ही स्ट्रॉन्ग बाय जोन बन गया है। 83.21 के नीचे 83.15 बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। 15 के नीचे 83.10 बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। 83.10 के नीचे 83.05 बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। इसी हिसाब से दोस्तों जब तक स्पॉट मार्केट 83.05 के ऊपर है हम लोग जो है बाय साइड में रहने वाले हैं। और दोस्तों क्योंकि नेक्स्ट वीक को मल्टीपल इवेंट्स है इसीलिए जो है USDINR में वॉलेटिलिटी रहने वाला है। सबसे दोस्तों हम लोग सपोर्ट के पास बाय करने वाले हैं और नेक्स्ट रेजिस्टेंस के लिए टारगेट करने वाले हैं। 83.15 के ऊपर 83.18 बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, टारगेट होने वाला है 83.08। हम लोग का सेकेंड टारगेट होने वाला है 83.31। हम लोग का थर्ड टारगेट होने वाला है 83.34। हम लोग का फोर्थ टारगेट होने वाला है 83.42। 3.42 के ऊपर हम लोग का नेक्स्ट टारगेट होने वाला है 83.46। 83.46 के ऊपर हम लोग का नेक्स्ट टारगेट होने वाला है 83.50। 83.50 के ऊपर हम लोग का फाइनल टारगेट होने वाला है 83.55। और दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट मार्केट 83.34 के ऊपर सस्टेन करता है तब जो है हम लोग स्ट्रॉन्ग अपमूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो उसी हिसाब से दोस्तों अगर स्पॉट मार्केट 83.34 के ऊपर सस्टेन करता है तब जो है हम लोग 83.50 का कॉल बाय कर सकते हैं और अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो के हिसाब से प्लानिंग करके कल के ही ट्रेडिंग सेशन में एग्जिट कर सकते हैं। तो कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए 83 से 83.05 का जो रेंज है ये बनने वाला है नो ट्रेड जोन। और अगर स्पॉट मार्केट 83 के नीचे जाता है तब जो है हम लोग सेल कर सकते हैं और, और हम लोग का फर्स्ट टारगेट होने वाला है 82.96, हम लोग का सेकेंड टारगेट होने वाला है 82.92, हम लोग का थर्ड टारगेट होने वाला है 82.87, हम लोग का फोर्थ टारगेट होने वाला है 82.80। और दोस्तों अगर स्पॉट मार्केट 82.80 के भी नीचे जाता है तब जो है आप लोगों को व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी भी व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन नहीं किया है तब जो है आप लोग व्हाट्सएप ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर स्पॉट मार्केट 83 के नीचे जाता है तब जो है हम लोग 82.75 का पुट बाय कर सकते हैं और अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो के हिसाब से प्लानिंग करके कल के ही ट्रेडिंग सेशन में एग्जिट कर सकते हैं। तो यह रहा कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए USDINR का कंप्लीट एनालिसिस। आशा करता हूं आज का एनालिसिस आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thanks for watching the video.